आज से मानसून सत्र की शुरुआत हो गई है। लोकसभा प्रश्नकाल के दौरान शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने NEET परीक्षा में हुई गड़बड़ी पर बात की। इस दौरान विपक्ष ने जोरदार हंगामा किया और शिक्षा मंत्री के इस्तीफे की मांग की। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है और कोर्ट के जो भी निर्देश होंगे सरकार उन्हें मानेगी। कोर्ट ने सभी छात्रों के सिटी और सेंटर वाइज रिजल्ट जारी करने को कहा था, जो कि पब्लिक डोमेन में उपलब्ध है। इस पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि देश को परीक्षा प्रणाली में कई खामियां दिख रही है। उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री ने सभी की कमियां गिनाई, लेकिन अपनी नहीं गिनाई। राहुल गांधी ने हमारे एग्जाम सिस्टम को बकवास करार दिया है।
Speaker, sir, it's obvious to the whole country, it's obvious to the whole country that there is a very serious problem in our examination system. This is not just a question of NEET, it is in all the major examinations. Now, the minister has blamed everybody except himself, right? I don't, frankly, I don't even think he understands the fundamentals of what is going on here.
शिक्षा मंत्री ने राहुल गांधी के इस बयान पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि सिर्फ चिल्लाने से झूठ सच नहीं हो जाता। उन्होंने विपक्ष के नेता के इस बयान को बेहद निंदनीय बताया और कहा कि लोगों को पता है कि कांग्रेस ने कैसे सरकारें चलाई है। उन्होंने यह भी कहा कि हमारी सरकार रिमोट से नहीं चलती। संसद का मानसून सत्र 12 अगस्त तक चलेगा। सत्र के 22 दिनों में 19 बैठकें होंगी। आज केंद्र सरकार Economic Survey पेश करेगी। कल यानी 23 जुलाई को आम बजट पेश किया जाएगा। इसके बाद 6 नए बिल पेश किए जाएंगे। जम्मू-कश्मीर का बजट भी इसी सत्र में पेश किया जाएगा।